Hi everyone, this is Neha. Welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो बच्चा हम लोग कर रहे हैं बीएसटी का हमारा chapter number two Principles of Management. देखो फेयोल के सारे प्रिंसिपल्स हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए, टेलर के सारे साइंटिफिक Principles of Management हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए। अब आज इस चैप्टर की हमारी लास्ट क्लास है। आज हम लोग क्या डिस्कस करेंगे? देखो जिस तरह से टेलर ने हमें साइंटिफिक Principles of Management दिए हैं, टेलर ने हमें चार साइंटिफिक Principles of Management दिए हैं, सेम इसी तरह से टेलर ने हमें कुछ टेक्निक्स भी दी हैं, टेक्निक्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। सबसे पहले तो ये समझो प्रिंसिपल्स और टेक्निक्स में क्या डिफरेंस होता है। प्रिंसिपल का मतलब होता है सिद्धांत, कायदे, कानून। प्रिंसिपल्स हमें बताते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। प्रिंसिपल्स किस पर बेस्ड होते हैं? कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पर बेस्ड होते हैं कि अगर हम किसी पर्टिकुलर प्रिंसिपल को अप्लाई करेंगे, मान लो मैंने कोई पर्टिकुलर प्रिंसिपल अप्लाई करा हार्मनी not Discord, तो उससे हमें ये आउटकम मिलेगा, उससे हमें ये रिजल्ट मिलेगा। तो प्रिंसिपल्स हमें क्या बताते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। वहीं टेक्निक्स हमें बताती हैं कि काम को कैसे करना चाहिए। टेक्निक्स का मतलब है ये कुछ मेथड्स हैं, ये कुछ प्रोसीजर्स हैं, कुछ सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स हैं कि हमें किसी भी काम को किस तरह से करना चाहिए। तो टेलर ने हमें पांच टेक्निक्स दी हैं साइंटिफिक मैनेजमेंट की, जिन्हें हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमारे पास में फंक्शनल फोरमैनशिप, सेकंड हमारे पास में आता है standardisation and simplification of work, third है वर्क स्टडी। वर्क स्टडी के अंदर हमें चार तरह की स्टडीज पढ़नी है, फोर्थ है डिफरेंशियल पीस वेज सिस्टम और लास्ट हमारे पास में आता है mental revolution. One by one discuss करते हैं। सबसे पहले हमारे पास में आता है फंक्शनल फोरमैनशिप। देखो फंक्शनल फोरमैनशिप का मतलब क्या है? टेलर कहते हैं कि किसी भी, यहाँ पर हम फैक्ट्री की बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम टॉप लेवल मैनेजर्स की बात नहीं कर रहे, मैनेजमेंट की बात नहीं हो रही, फैक्ट्री की बात हो रही है, प्रोडक्शन से रिलेटेड बात हो रही है। तो टेलर कहते हैं कि यार जो फैक्ट्री है ना उसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो, दो डिपार्टमेंट्स में डिवाइड कर दो, एक तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट और एक हमारा प्लानिंग डिपार्टमेंट। प्लानिंग डिपार्टमेंट का काम क्या है? प्लानिंग वाले एक्चुअली में प्रोडक्शन नहीं करते, प्लानिंग वाले सिर्फ क्या करते हैं? प्लानिंग करते हैं। प्लानिंग क्या है? एक मेंटल एक्सरसाइज है जिसमें एडवांस में डिसाइड करा जा रहा है कि किसी काम को कौन करेगा, कैसे करा जाएगा, काम को करने की कितनी कॉस्ट आएगी, काम को करने में कितना टाइम लगेगा, सारा का सारा प्लानिंग वाला काम है। और एक होता है हमारा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, जिन्हें एक्चुअली प्रोडक्शन करना है, रॉ मटेरियल को फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट करना है। तो टेलर कहते हैं यार फैक्ट्री के अंदर दो डिपार्टमेंट्स होने चाहिए, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अलग होना चाहिए, प्लानिंग डिपार्टमेंट अलग होना चाहिए। अगर प्रोडक्शन वाला बंदा ही प्लानिंग भी करेगा तो वो प्रोडक्शन पर फोकस नहीं कर पाएगा, वो अपने काम में बेस्ट नहीं दे पाएगा, हमें यहाँ पर स्पेशलाइजेशन के बेनिफिट्स नहीं मिल पाएंगे। समझ में आ गया? तो सबसे पहले सबसे ऊपर हमारे पास में कौन है? फैक्ट्री का मैनेजर, फैक्ट्री मैनेजर। अब फैक्ट्री को हम लोगों ने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। एक डिपार्टमेंट है हमारा प्लानिंग डिपार्टमेंट, जिनका काम है सिर्फ और सिर्फ क्या करना, प्लानिंग करना, मेंटल एक्सरसाइज है।
दूसरा डिपार्टमेंट हमारे पास में आता है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, जिनका काम है एक्चुअली प्रोडक्शन करना, यानी कि हमारा ऑपरेशन वाला डिपार्टमेंट। प्लानिंग डिपार्टमेंट के हेड कौन है? प्लानिंग इंचार्ज। और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के हेड कौन है? Production in charge. अब यहाँ पर टेलर कहते हैं कि वर्कर्स के ऊपर, सबसे नीचे हमारे पास में वर्कर्स है जो एक्चुअली काम करते हैं, वर्कर्स के ऊपर हमारे पास में आठ फंक्शनल एक्सपर्ट्स होने चाहिए, आठ स्पेशलाइज्ड लोग होने चाहिए जो वर्कर्स को गाइड करेंगे, उन्हें इंस्ट्रक्शंस देंगे, उनके काम को सुपरवाइज करेंगे, उन पर नजर रखेंगे। तो चार फंक्शनल एक्सपर्ट्स तो होने चाहिए प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंदर और चार फंक्शनल एक्सपर्ट्स होने चाहिए हमारे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर। बहुत ध्यान से समझना, प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंदर हमारे पास में चार फंक्शनल एक्सपर्ट्स यानी कि चार स्पेशलाइज्ड लोग होने चाहिए। कौन कौन? रूट क्लर्क। एक साथ समझाती जाती हूँ। रूट क्लर्क नाम से ही समझ में आ रहा है, रूट क्लर्क का काम क्या है? वर्कर्स को रूट यानी कि वर्कर्स को डायरेक्शन देना, उन्हें दिशा दिखाना। तो रूट क्लर्क का काम है वर्कर्स को बताना, चाहे वो मैकेनिकल जॉब हो, मशीनरी से करने वाला काम हो, चाहे वो मैनुअल जॉब है, हाथ से करने वाला काम है, किसी भी काम को करने के लिए उन्हें कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो रूट क्लर्क का क्या काम है? वर्कर्स को बताना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने के लिए उन्हें कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं, यानी कि रूट यानी कि दिशा दिखाना, डायरेक्शन देना। सेकंड हमारे पास में आता है instruction card clerk. Instruction card clerk का काम है जनरल इंस्ट्रक्शंस देना। किसी भी जॉब को परफॉर्म करने से रिलेटेड जो बेसिक और जनरल इंस्ट्रक्शंस होते हैं, वो जनरल इंस्ट्रक्शंस देने का काम किसका है? इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क का। थर्ड आता है टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क। दो काम है यहाँ पर। टाइम क्लर्क मतलब यहाँ पर ये डिसाइड करना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितना टाइम लगेगा, किसी काम को कब स्टार्ट करना है, किसी जॉब को कब कंप्लीट करना है, तो टाइम डिसाइड करना। साथ साथ में कॉस्ट शीट भी प्रिपेयर करना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितनी कॉस्ट लग रही है, कितनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ रही है। और लास्ट आता है डिसिप्लिनेरियन। ये मेक श्योर करके रखना कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डिसिप्लिन से काम होना चाहिए, सारा का सारा काम एक सिस्टमैटिक तरीके से होना चाहिए, ऑर्डर से होना चाहिए। समझ में आ गया? तो प्लानिंग इंचार्ज के नीचे हमारे पास में कितने फंक्शनल एक्सपर्ट्स हैं? चार फंक्शनल एक्सपर्ट्स हैं। इनके नीचे हमारे एक्चुअल वर्कर्स काम करते हैं। रूट क्लर्क का क्या काम है? स्टेप्स बताना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करे जाएंगे। इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क का काम है जॉब को परफॉर्म करने से रिलेटेड बेसिक और जनरल इंस्ट्रक्शंस देना। टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क का काम है ये बताना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितना टाइम लगेगा, जॉब कब स्टार्ट करनी है, कब तक कंप्लीट हो जानी चाहिए, और कॉस्ट शीट बनाना ये बताना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन लग रही है। और लास्ट है डिसिप्लिनेरियन, जिसका काम है ये मेक श्योर करना कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डिसिप्लिन रहे, सारा का सारा काम ऑर्डर से होना चाहिए, सिस्टमैटिक तरीके से होना चाहिए। क्लियर हो गया? सेकंड डिपार्टमेंट हमारे पास में आता है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, यानी कि हमारा ऑपरेशंस वाला डिपार्टमेंट। यहाँ पर हमारे पास में कौन है? प्रोडक्शन इंचार्ज है। अब प्रोडक्शन इंचार्ज के नीचे भी हमारे पास में चार फंक्शनल एक्सपर्ट्स होने चाहिए, चार स्पेशलाइज्ड लोग होने चाहिए जिनके अंडर वर्कर्स काम करेंगे। गैंग बॉस, गैंग बॉस का काम है सारी की सारी मशीन्स को अरेंज करना, सारे के सारे टूल्स को अरेंज करना, सारे के सारे रिसोर्सेज को अरेंज करना ताकि स्पीड से काम हो सके, डिले इन एक्शन देखने को ना मिले, टाइम जो काम है वो सिस्टमैटिक तरीके से टाइम पर हो जाए। तो गैंग बॉस का क्या काम है? सारे के सारे रिसोर्सेज, सारी की सारी मशीनरी, सारे के सारे टूल्स वगैरह को अरेंज करना ताकि डिले इन वर्क ना हो। सेकेंड है स्पीड बॉस। स्पीड बॉस का काम है ये मेक श्योर करके रखना जो काम है वो टाइम पर कंप्लीट हो जाना चाहिए, डिले इन एक्शन नहीं होना चाहिए। थर्ड आता है रिपेयर बॉक्स। नाम से समझ में आ रहा है, इसका काम है ये मेक श्योर करके रखना कि जितनी भी मशीनरी है, जितने भी रिसोर्सेज वगैरह, टूल्स वगैरह हैं, वो सारे वर्किंग कंडीशन में तो है ना, कहीं कोई गड़बड़ है तो उन्हें रिपेयर करवाना, उन्हें सही करवाना। और लास्ट आता है इंस्पेक्टर। इंस्पेक्टर का काम है क्वालिटी देखना कि जो प्रोडक्ट बन के निकल रहा है वो अच्छी क्वालिटी का तो है ना। समझ में आ गया? गैंग बॉस का क्या काम है? सारे के सारे मशीन, सारे के सारे रिसोर्सेज, सारे के सारे टूल्स अरेंज करना ताकि डिले इन वर्क ना हो। स्पीड बॉस का काम है ये मेक श्योर करके रखना कि जो काम है वो टाइम पर कंप्लीट होना चाहिए। रिपेयर बॉस जो है वो मेक श्योर करके रखेगा कि सारे के सारे जो टूल्स हैं, रिसोर्सेज वगैरह, मशीनें वगैरह हैं, वो वर्किंग कंडीशन में तो है ना। और इंस्पेक्टर का ये काम है ये मेक श्योर करके रखना कि जो प्रोडक्ट बन के निकल रहा है वो अच्छी क्वालिटी का तो है ना। इन आठ फंक्शनल एक्सपर्ट्स के नीचे कौन काम करते हैं? हमारे वर्कर्स काम करते हैं। बहुत अच्छे से समझ में आ गया। अब देखो लिखा हुआ क्या है। टेलर कहते हैं कि जो फैक्ट्री है उसे दो डिपार्टमेंट्स में डिवाइड कर दो, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट और हमारा planning department. Taylor felt that workers must be free from planning and they must concentrate on work and production. Taylor कहते हैं जो वर्कर्स हैं उन पर प्लानिंग का बर्डन नहीं होना चाहिए, प्लानिंग वालों के लिए अलग डिपार्टमेंट होना चाहिए ताकि हमारे जो वर्कर्स हैं वो प्रोडक्शन पर फोकस कर सके, अपने काम पर फोकस कर सके। इससे हमें किसके फायदे मिलेंगे? हमें स्पेशलाइजेशन के फायदे मिलेंगे। यहाँ पर टेलर ने आठ specialised experts, functional experts develop करे हैं जो वर्कर्स को गाइड करेंगे, उन्हें इंस्ट्रक्शंस देंगे, उन्हें सुपरवाइज करेंगे, उन पर नजर रखेंगे। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, this is the extension of principle of division of work. हम लोगों ने फेयोल का फर्स्ट प्रिंसिपल पढ़ा था डिवीजन ऑफ वर्क, वहां पर भी काम को डिवाइड करा जा रहा था, यहाँ पर भी काम को डिवाइड करा जा रहा है ना। तो ये उसी प्रिंसिपल डिवीजन ऑफ वर्क का क्या है, एक्सटेंशन है। उसी को अगर हम आगे बढ़ा देते हैं तो हमें क्या मिलता है, फंक्शनल फोरमैनशिप। यहाँ पर हमें स्पेशलाइजेशन के फायदे मिलेंगे फैक्ट्री लेवल पर। समझ में आ गया। यहाँ पर हमारे पास में आठ फंक्शनल एक्सपर्ट्स हैं। प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंदर रूट क्लर्क हम लोगों ने क्या पढ़ा था, ये बताता है सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने के लिए हमें कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क का काम है जॉब को परफॉर्म करने से रिलेटेड बेसिक और जनरल इंस्ट्रक्शंस देना। टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क का काम है ये डिसाइड करना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितना टाइम लगेगा, कब काम स्टार्ट करना है, कब तक काम कंप्लीट हो जाना चाहिए, और साथ-साथ में कॉस्ट शीट भी प्रिपेयर करना, किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितनी कॉस्ट लग रही है।
और लास्ट है डिसिप्लिनेरियन, जिसका काम है ये मेक श्योर करके रखना कि ऑर्गेनाइजेशन में सारा काम ऑर्डर से हो और सिस्टमैटिक तरीके से हो। दूसरा डिपार्टमेंट हमारे पास में था प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, जिसे हम ऑपरेशनल डिपार्टमेंट भी बोलते हैं। गैंग बॉस का क्या काम है? सारी की सारी जो मशीन्स हैं, टूल्स हैं, जितने भी रिसोर्सेज हैं वो सारे के सारे अरेंज करवाना, अवेलेबल होना ताकि डिले इन एक्शन ना हो। स्पीड बॉस का काम है ये मेक श्योर करके रखना कि जो काम है वो टाइम पर कंप्लीट हो जाए। रिपेयर बॉस का काम है ये मेक श्योर करके रखना सारी मशीन्स और जितने भी टूल्स वगैरह हैं, इंप्लीमेंट्स हैं, वो सारे के सारे वर्किंग कंडीशन के अंदर हों। और इंस्पेक्टर का काम है ये मेक श्योर करके रखना कि जो आउटपुट है वो अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। समझ में आ गया फंक्शनल फोरमैनशिप? मेन बात याद रखना, principle of division of work का ये क्या है, एक्सटेंशन है। पहली टेक्निक क्लियर है। सेकंड टेक्निक आती है हमारे पास में standardisation and simplification of work. दोनों अलग-अलग बातें हैं, स्टैंडर्डाइजेशन अलग होता है, सिंप्लीफिकेशन अलग होता है। देखो स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब क्या है, मान लो मैं आईफोन 15 लेने गई, व्हाइट कलर के आईफोन 15 की मैं बात कर रही हूँ, मैं लेने गई तो मुझे और आप भी लेने गए। अब आप, मैं बैंगलोर में रहती हूँ, आप मान लो एमपी के अंदर रहते हो, व्हाइट कलर का आईफोन 15 मैंने लिया है, सेम वैसा ही मुझे मिलेगा, सेम वैसा ही आपको मिलेगा। आप वाले की शेप भी वही होगी, मेरे वाले की शेप भी वही होगी, आप वाले का साइज भी वही होगा, मेरे वाले का साइज भी वही होगा, मतलब शेप भी सेम है, साइज भी सेम है, कलर भी सेम है, अंदर के सारे फीचर्स सेम है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्टैंडर्डाइजेशन। यानी कि जो प्रोडक्ट है वो एक स्टैंडर्ड क्वालिटी का है, जो प्रोडक्ट बन के निकल रहा है वो सेम साइज का है, सेम टाइप का है, सेम क्वालिटी का है, सेम उसकी शेप है, सेम उसका कलर है। This is known as standardisation. सबका अलग-अलग तो नहीं निकलता। मान लो मैं एक 105 रुपीज़ की नीविया की एक क्रीम की बात कर रही हूँ, एक पर्टिकुलर क्रीम की बात कर रही हूँ, तो आपके यहाँ पर भी वो वैसी ही मिलेगी, मेरे यहाँ पर भी वो वैसी, वैसी ही मिलेगी, एकदम आइडेंटिकल होगी। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, standardisation. Standardisation refers to the process of setting standards for every business activity. हर तरह की बिजनेस एक्टिविटी के लिए एक स्टैंडर्ड्स फिक्स करना ताकि जो हमारा प्रोडक्ट बन के निकल रहा है वो एकदम आइडेंटिकल हो, एकदम सेम टू सेम हो। जब हम कोई ब्रांडेड चीज लेते हैं तो चाहे आप कहीं से भी ले लो, किसी दूसरी कंट्री से भी क्यों ना ले लो, वो एकदम सेम क्वालिटी की होती है ना, हर चीज उसमें एकदम सेम होती है। This is known as standardisation. अब स्टैंडर्डाइजेशन कैसे होगा? जब आप उस चीज को बनाने के लिए सेम तरह का रॉ मटेरियल यूज कर रहे हो, सेम प्रोसेस से वो चीज बनाई जा रही है, सेम टाइम में वो चीज बनाई जा रही है, उस चीज को बनाने के लिए आप सेम मशीनरी यूज कर रहे हो, same method, same working conditions है। फॉर एग्जांपल मैकडी के बर्गर की बात करते हैं, आलू टिक्की की बात करते हैं, मैं यहाँ खाऊँगी तो भी मुझे वही टेस्ट मिलेगा, आप वहां पर खाओगे आपको भी वही टेस्ट मिलेगा, क्योंकि रॉ मटेरियल सेम है, वर्किंग कंडीशन सेम है, सेम तरह के एम्प्लॉयज़ यूज़ करे जा रहे हैं, सेम तरह के एनवायरनमेंट में बनाई जा रही है, सेम तरह की चीज़ें यूज़ करी जा रही है, मशीनरी वगैरह। This is known as standardization of work. समझ में आ गया? It does not only, it does not mean only quality standard. हम सिर्फ क्वालिटी से रिलेटेड स्टैंडर्ड्स की बात ही नहीं कर रहे, प्रोडक्ट का साइज भी सेम होगा, उसका टाइप भी सेम होगा, उसका वेट भी सेम होगा, उसका मेजरमेंट भी सेम होगा, उसकी क्वालिटी भी सेम होगी। This is known as standardization of work. अब स्टैंडर्डाइजेशन का फायदा क्या है? जो हमारा प्रोडक्ट बन के निकल रहा है वो सेम टाइप का होगा, सेम साइज का होगा, उसके सेम कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे। जैसे मैंने आईफोन का एग्जाम्पल दिया, ब्रांडेड चीजों के मैं एग्जाम्पल की बात कर रही हूँ। मान लो मैं कहीं पर बना रही हूँ वही आईफोन 15, मैं एमपी के अंदर बता, बना रही हूँ, आप यूपी के अंदर हो। एमपी वाली जगह पर रॉ मटेरियल की कमी हो गई तो हम लोग यूपी से रॉ मटेरियल ले सकते हैं, इंटरचेंज कर सकते हैं, रॉ मटेरियल हो गए, मैन्युफैक्चर्ड पार्ट्स वगैरह हो गए, क्योंकि प्रोडक्ट हमारा एकदम सेम है, सेम तरह का रॉ मटेरियल है, सेम तरह की सारी की सारी चीज़ें हैं, तो हम मैन्युफैक्चर्ड पार्ट्स, रॉ मटेरियल्स वगैरह को इंटरचेंज कर सकते हैं, इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। एक स्टैंडर्ड और एक्सीलेंट क्वालिटी का हमें मटीरियल मिलेगा, स्टैंडर्ड और एक्सीलेंट क्वालिटी का हमें प्रोडक्ट मिलेगा। To establish standard of performance of man and machines, और यहाँ पर कहीं ना कहीं लोगों के लिए भी स्टैंडर्ड्स फिक्स होते हैं कि एम्प्लॉयज़ को किस तरह से काम करना है, मशीन से हमें किस तरह से काम निकलवाना है, हर चीज़ के लिए पहले से स्टैंडर्ड्स फिक्स होते हैं ताकि हमारा जो प्रोडक्ट है वो सेम क्वालिटी का बनकर निकले। स्टैंडर्डाइजेशन समझ में आ गया कि प्रोडक्ट हमारा कैसा होना चाहिए, स्टैंडर्ड होना चाहिए, यानी कि स्टैंडर्ड क्वालिटी का होना चाहिए, एकदम आइडेंटिकल होना चाहिए। दूसरी चीज है सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क, ये एकदम अलग होता है। देखो सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क का मतलब है, आप लोगों ने देखा होगा 99 वैरायटी डोसा, 99 वैरायटी डोसा, कोई दुकान है जहां पर 99 तरह के डोसास मिल रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में देखा जाए ना तो गिने चुने 5-6 डोसास की ही डिमांड होती है। इस दुकान की जो 80% सेल्स होंगी वो 80% सेल्स सिर्फ और सिर्फ कहां से होगी, इन 5-6 डोसास से होंगी, बाकी के डोसा से एक्स्ट्रा सेल्स नहीं हो रही होंगी, एज मतलब जितनी सेल्स होनी चाहिए उतनी सेल्स नहीं हो रही होंगी। तो ये जो एक्स्ट्रा वेराइटी है, एक्स्ट्रा टाइप के डोसास बेचे जा रहे हैं, इसे एलिमिनेट करना, इसे खत्म करना, इसे क्या बोला जाता है, सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क। कि जितने की डिमांड आ रही है, कस्टमर जो मेन खरीद रहा है आप सिर्फ उसी को बेचो। आपने जो अननेसेसरी डाइवर्सिटी क्रिएट कर रखी है ना, इतने तरह के आप डोसास बेच रहे हो, अलग-अलग तरह के आप प्रोडक्ट्स बेच रहे हो, अलग-अलग शेप्स में, अलग-अलग साइजेस में, चाहे उनकी डिमांड ही नहीं है, उन्हें खत्म करना, इस अननेसेसरी डाइवर्सिटी को खत्म करना, that is simplification of work. Simplification aims at eliminating unnecessary diversity. आपने जो बहुत सारी डाइवर्सिटी क्रिएट कर रखी है, आप बहुत सारे एक्स्ट्रा प्रोडक्ट्स बेच रहे हो, अलग-अलग शेप्स के, अलग-अलग साइजेस के, अलग-अलग टाइप्स के, उन्हें एलिमिनेट करना, उन्हें खत्म करना जिनकी डिमांड है, जिनकी मेन डिमांड है, सिर्फ उन्हीं प्रोडक्ट्स को सेल करना। अगर आप ऐसा करोगे तो आपकी कॉस्ट कम आएगी, आपकी लेबर की कॉस्ट कम आएगी क्योंकि लेबर को काम कम करना पड़ेगा। मशीनरी और टूल्स की भी कॉस्ट कम आएगी क्योंकि कम मशीनरी की रिक्वायरमेंट है, कम टूल्स की रिक्वायरमेंट है, आपको कम इन्वेंट्री रखनी पड़ेगी रॉ मटेरियल वगैरह। आपके जितने भी रिसोर्सेज हैं, आपके जितने भी इक्विपमेंट्स हैं, उनका फुलर यूटिलाइजेशन होगा क्योंकि अब आप सिर्फ वो चीज़ें बना रहे हो जिनकी सबसे ज़्यादा सेल्स हो रही हैं। अपने आप आपका टर्नओवर यानी कि आपकी सेल्स क्या होंगी, इंक्रीज होंगी। समझ में आ गया? तो पहला मैंने आपको क्या बताया, स्टैंडर्डाइजेशन, यानी कि जो हमारा प्रोडक्ट बन के निकल रहा है वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का होना चाहिए, same shape, same size, same weight, same colour, सब कुछ सेम होना चाहिए। और सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क का मतलब है अगर आप अननेसेसरी फालतू के प्रोडक्ट्स बेच रहे हो, एक्स्ट्रा प्रोडक्ट्स बेच रहे हो, अननेसेसरी डाइवर्सिटी क्रिएट कर रखी है, तो उसे एलिमिनेट करना, अपने काम को सिंप्लीफाई करना, that is simplification of work. Clear हो गया? थर्ड हमारे पास में आती है वर्क स्टडी। देखो वर्क स्टडी के अंदर हम अलग-अलग तरह की चार स्टडीज करते हैं। वर्क स्टडी का मेन मकसद क्या है कि काम ऐसे हो कि काम को करने की हमारी कॉस्ट कम से कम आए, हमारे सारे के सारे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होना चाहिए, जितने भी रिसोर्सेज है उनका बेस्ट कंट्रीब्यूशन हो, यानी कि हमें मैक्सिमम रिजल्ट्स मिले कम से कम कॉस्ट के अंदर, that is work study. और वर्क स्टडी में हम चार अलग-अलग तरह की स्टडीज करते हैं, जैसे मेथड स्टडी। मेथड स्टडी में हम ये देखते हैं कि किसी भी काम को करने का एक बेस्ट मेथड होता है, उस बेस्ट मेथड को फाइंड आउट करना, एक ऐसे मेथड को फाइंड आउट करना जिससे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो, कॉस्ट कम से कम आए और हमें ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट हो। अब ये बेस्ट मेथड हर जगह पर हमें देखना है। जब आप रॉ मटेरियल खरीदने गए हो उस टाइम पर बेस्ट मेथड से रॉ मटेरियल खरीदो, जब आप प्रोडक्शन कर रहे हो तब आप बेस्ट मेथड से प्रोडक्शन करो, जब आप अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो, उसकी मार्केटिंग कर रहे हो, तब आप बेस्ट मेथड से मार्केटिंग करो, और जब प्रोडक्ट को सेल करने की बारी आ रही है तभी भी बेस्ट मेथड सेलेक्ट करना सेल्स करने का। तो बेस्ट मेथड सेलेक्ट करना किसके अंदर आएगा, मेथड स्टडी के अंदर। सेकंड हमारे पास में आती है मोशन स्टडी। देखो नॉर्मली जब वर्कर्स काम करते हैं तो वो बहुत सारी मूवमेंट्स करते हैं, बहुत सारा मोशन होता है। कई बार किसी ऑब्जेक्ट को लिफ्ट कर रहे होते हैं, कई बार जाते हैं टूल्स लेकर आते हैं, कई बार वो वॉशरूम वगैरह जाते हैं। जैसे अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, बार बार मैं ये मार्कर उठा रही हूँ, बार बार मैं इस मार्कर को रख रही हूँ, तो बहुत सारी मूवमेंट्स होती हैं, उन मूवमेंट्स को अच्छे से ऑब्जर्व करना और पता लगाना कितनी तो प्रोडक्टिव मूवमेंट्स है कि यार ये तो प्रोडक्शन के लिए मूवमेंट्स हो रही हैं, कितनी ऐसी मूवमेंट्स है जो अननेसेसरी मूवमेंट्स है, अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स है कि यार इन्हें एलिमिनेट करो, इन्हें कम करो, यहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो रहा है। ये किसमें आता है, मोशन स्टडी के अंदर। अब ये कैसे कर सकते हैं, मैं बार बार मेरा पेन इसके अंदर रख रही हूँ तो ये कहीं ना कहीं मैंने पास में रख रखा है, तो मैं इजीली पेन को रख देती हूँ, इजीली पेन को उठा लेती हूँ। मान लो ये जो पेन का होल्डर है ये बहुत दूर रखा हुआ है, बार बार मैं पेन लेने जाऊंगी, पेन रखने जाऊंगी, तो कितना सारा अनप्रोडक्टिव मूवमेंट होगा। इस तरह के अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स को क्या करना, एलिमिनेट करना। वॉशरूम बहुत दूर है तो वॉशरूम पास में होना चाहिए, अनप्रोडक्टिव मूवमेंट कम होगी। टूल बॉक्स जहां से वर्कर टूल्स लेकर आ रहा है, औजार वगैरह लेकर आ रहा है, वो अगर दूर है तो वो पास में होना चाहिए। अपने आप अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स क्या हो जाएंगी, एलिमिनेट हो जाएंगी।
थर्ड आता है टाइम स्टडी, यानी कि पता लगाना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितना टाइम लगता है। कॉफ़ी की दुकान है तो पता लगाना यार एक कॉफ़ी का ऑर्डर पूरे होने में आठ मिनट लगते हैं। तो ये आप कैसे पता लगाओगे? यहाँ पर रूल ऑफ थंब नहीं होता है, आपको अच्छे से ऑब्जर्व करना है कि यार वर्कर को एक कप कॉफ़ी बनाने में कितना टाइम लग रहा है। आपने देखा आठ मिनट लग रहे हैं, तो आपने स्टैंडर्ड टाइम फिक्स कर दिया कि इस जॉब को परफॉर्म करने में आठ मिनट लगने चाहिए। जो बंदा आठ मिनट या आठ से कम मिनट में कॉफ़ी बना देगा एफिशिएंट वर्कर है, जिसे आठ मिनट से भी ज़्यादा लगेंगे वो इनएफिशिएंट वर्कर है, सही से काम नहीं कर रहा। और लास्ट हमारे पास में आती है फैटीग स्टडी। फैटीग मतलब थकान से रिलेटेड। देखो कोई भी इंसान हो, चाहे मैं हूँ चाहे आप हो, आप पढ़ते पढ़ते थक जाते हो, मैं पढ़ाते पढ़ाते थक जाती हूँ, तो हमारे अंदर है यार हम काम करते करते थक जाते हैं। हमें बीच बीच में रेस्ट इंटरवल्स की ज़रूरत होती है, ब्रेक की रिक्वायरमेंट होती है, ताकि ब्रेक मिले, हम दोबारा से वो स्टैमिना रीगेन कर सकें, हमारे पास में दोबारा से एनर्जी आ जाए, हम दोबारा से हमारी एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाए। तो फैटीग स्टडी का मतलब है पता लगाना कि बंदे को कितने कितने टाइम में रेस्ट इंटरवल्स देने की ज़रूरत है, ब्रेक देने की ज़रूरत है, जो ब्रेक है वो कितनी देर का होना चाहिए, एक दिन में कितने ब्रेक्स होने चाहिए, लंच ब्रेक होना चाहिए, कॉफ़ी ब्रेक होना चाहिए, ब्रंच ब्रेक होना चाहिए। तो ये सब किसके अंदर आता है? फैटीग स्टडी के अंदर। सबसे पहला कौन सा है? Method study. The objective of method study is to find out one best way of doing the job. इसका मकसद है ये पता लगाना किसी भी जॉब को परफॉर्म करने के लिए जो बेस्ट मेथड है उस बेस्ट मेथड को आइडेंटिफाई करना। हर जॉब, जॉब को परफॉर्म करने के लिए बहुत सारे मेथड्स होते हैं, बेस्ट मेथड को फाइंड आउट करना। अब बेस्ट मेथड आपको हर जगह पर लगाना है। जब आप रॉ मटीरियल लेकर आ रहे हो बेस्ट मेथड आपको चूज करना है। जब आप अपना प्रोडक्ट का प्रोडक्शन कर रहे हो, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, बेस्ट मेथड यूज करना। और तो और जब आप अपने प्रोडक्ट को कस्टमर्स को डिलीवर करोगे, सेल करोगे, उसके लिए भी बेस्ट मेथड को आइडेंटिफाई करना। ये किसमें आता है? मेथड स्टडी के अंदर। एक ऐसा मेथड चुनना कि हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम से कम आए, हमारे सारे रिसोर्सेज का बेस्ट यूटिलाइजेशन होना चाहिए, यानी कि प्रोडक्शन इंक्रीज होना चाहिए, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होनी चाहिए। That is method study. समझ में आया? सेकंड हमारे पास में कौन सा था? Motion study. अब वर्कर जो है वो बहुत सारे मोशंस यानी कि बहुत सारी मूवमेंट्स करता है। कई बार वो ऑब्जेक्ट्स लिफ्ट करता है, कई बार वो ऑब्जेक्ट्स को बार बार उठाता है, जैसे बार बार मैं इस पेन को उठा रही हूँ। कई बार वो बैठे बैठे भी अपनी पोजिशंस चेंज करता रहता है, वॉशरूम जाता है, चाय वगैरह पीता है, बहुत सारी वो मूवमेंट्स करता है। अननेसेसरी मूवमेंट्स जो हैं यानी कि जो अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स हैं उन्हें एलिमिनेट करना, ख़त्म करना, ताकि जो भी जॉब है वो टाइम पर कंप्लीट हो जाए। तो मोशन स्टडी का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? To determine the movement of workers when they are performing the job. सबसे पहले देखना कि वर्कर्स कितने कितने तरह की मूवमेंट्स कर रहे हैं, देखना प्रोडक्टिव मूवमेंट कौन सी है जो ज़रूरी है प्रोडक्शन करने के लिए, रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड है कि ये मूवमेंट तो होगी ही, और अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स कौन सी हैं। जितनी भी अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स हैं, वेस्टफुल मूवमेंट्स हैं, उन्हें कम करने की कोशिश करना कि टूल बॉक्स बहुत दूर रखा हुआ है तो उसे पास में रख दो, इसमें टाइम वेस्ट कम होगा। वॉशरूम्स बहुत दूर हैं तो उन्हें पास में बनवा दो, टाइम वेस्ट कम होगा।
इस तरह की अनप्रोडक्टिव और वेस्टफुल मूवमेंट्स को कम करना, टू डिजाइन सूटेबल इक्विपमेंट्स की टूल्स और इक्विपमेंट्स ऐसे हों कि बंदे की अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स कम से कम होनी चाहिए, दैट इज मोशन स्टडी। जैसे मैंने आपको बताया ये जो मेरा पेन का होल्डर है ये मेरे पास में रखा हुआ है, तो मैं फटाफट से पेन रख देती हूँ, फटाफट से पेन उठा देती हूँ। अगर यही बहुत दूर होता, दूर से मैं पेन लेकर आती फिर रखने जाती, तो अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स होती। इस तरह के मूवमेंट्स को क्या करना, एलिमिनेट करना। नेक्स्ट क्या था हमारा, नेक्स्ट था time study. It determines the standard time to perform a well defined job. पता लगाना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितना टाइम लगता है। बहुत सारे मेजरिंग डिवाइसेस यूज करना। जब हमारा एक वर्कर काम कर रहा है, स्टॉप वॉच आपने चालू कर दी, जब जॉब उसकी कंप्लीट हो जाएगी, कॉफ़ी बन के रेडी हो गई, आपने स्टॉप वॉच को बंद कर दिया, तो आपको पता लग जाएगा ऑन एन एवरेज कॉफ़ी बनाने में कितना टाइम लगता है। तो आप स्टैंडर्ड टाइम फिक्स कर सकते हो किसी भी जॉब के लिए कि भाई कॉफ़ी बनाने में आठ मिनट लगते हैं। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, किसी भी जॉब के लिए स्टैंडर्ड टाइम फिक्स कर सकते हैं वर्कर्स के लिए। वर्कर्स के लिए हम टारगेट सेट कर सकते हैं कि आपको एक दिन में कितनी यूनिट्स प्रोड्यूस करनी है। इससे हमें ये भी पता चल जाएगा हमें कितने वर्कर्स की रिक्वायरमेंट है। जब हमें पता है किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितना टाइम लगता है, तो हमें एक आइडिया लग जाता है कि यार हमारे पास में कितने वर्कर्स की रिक्वायरमेंट है। जो बंदा आठ मिनट या आठ से कम मिनट में कॉफ़ी बना देता है वो हमारे लिए एफिशिएंट वर्कर है। जिसे सेम कॉफ़ी बनाने में दस मिनट लगते हैं, बारह मिनट लगते हैं, वो कहीं ना कहीं क्या है, इनएफिशिएंट वर्कर है। तो वर्कर्स को हम एफिशिएंट और इनएफिशिएंट की कैटेगरीज में भी डिवाइड कर सकते हैं। लास्ट स्टडी आती है हमारे पास में फैटीग स्टडी। फैटीग स्टडी का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया, a person is bound to feel tired physically and mentally if he she does not rest while working. कोई पर्सन है, काम कर रहा है, काम करते करते अगर उसे रेस्ट नहीं मिल रहा, फिजिकली भी टायर्ड हो जाएगा, मेंटली भी टायर्ड हो जाएगा। The rest intervals will help one to regain stamina and work again with the same capacity. अगर बंदे को बीच में रेस्ट मिल जाता है, कॉफ़ी का ब्रेक मिल जाता है, लंच ब्रेक मिल जाता है, तो बंदे का स्टैमिना वापस से आ जाता है, दोबारा वो सेम कैपेसिटी से काम कर सकता है, उसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी। जैसे स्कूल में आप लोगों ने देखा होगा लंच ब्रेक होता है, ठीक है, तो दोबारा से स्टैमिना वापस आ जाता है, दोबारा आपका काम करने का मन करता है। मान लो फर्स्ट पीरियड में बहुत एनर्जी है, फोर्थ पीरियड में एकदम डल हो जाते हो, फिर रिसेस आती है, इंटरवल के अंदर आराम से खाना खाते हो, गपशप करते हो, तो जो फिफ्थ पीरियड होता है रिसेस के बाद में दोबारा से एनर्जी रीगेन कर लेते हो, वही फैटीग स्टडी है। तो ये देखना फ्रीक्वेंसी ऑफ रेस्ट इंटरवल्स कि कितनी कितनी देर में बंदे को रेस्ट इंटरवल्स देने हैं, कॉफ़ी ब्रेक हो गया, टी ब्रेक वगैरह हो गया, फ्रूट ब्रेक हो गया, कितनी कितनी देर में बंदे को रेस्ट इंटरवल्स देने हैं, हर रेस्ट इंटरवल का ड्यूरेशन कितने टाइम का होना चाहिए, यानी कि लंच ब्रेक है 45 मिनट्स का, कॉफ़ी ब्रेक्स आपने बीच में दो दे दिए 10-10 मिनट के, और नंबर ऑफ रेस्ट इंटरवल्स एक दिन में कितने रेस्ट इंटरवल्स देने हैं, एक दिन में कितने रेस्ट इंटरवल्स देने हैं, हर रेस्ट इंटरवल का ड्यूरेशन कितना होना चाहिए और कितनी कितनी देर में रेस्ट इंटरवल्स देने हैं, ये स्टडी किसमें आती है, फैटीग स्टडी के अंदर। टू कंडक्ट फैटीग स्टडी, अब ये फैटीग स्टडी कैसे करी जाती है, तो टेलर कहते हैं एक एवरेज वर्कर को अच्छे से जॉब परफॉर्म करते टाइम पर ऑब्जर्व करो, देखो यार कितने टाइम बाद में वो टायर्ड आपको फील हो रहा है, चार घंटे से काम कर रहा है, चार घंटे के बाद में आपको लग रहा है यार ये टायर्ड हो गया, अब इसका एफिशिएंसी लेवल गिरने लग गया है, तब उस बंदे को क्या दिया जाए, ब्रेक दिया जाए। तो इस तरह से हम फैटीग स्टडी कर सकते हैं ऑन एन एवरेज एक बंदे को ऑब्जर्व करके। समझ में आ गया? तो तीन तरह की टेक्निक्स हम लोगों ने पढ़ ली। सबसे पहले हम लोगों ने कौन सी पढ़ी, हमारा फंक्शनल फोरमैनशिप, यानी कि यहाँ पर हमारे पास में क्या होंगे, आठ फंक्शनल एक्सपर्ट्स होंगे, चार प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंदर, चार प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर। इसे याद कैसे रखोगे, देखो प्लानिंग वालों को याद रख लो डर्ट से। किससे याद रहेगा, डर्ट से। डी से डिसिप्लिन, आई से हमारा इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क, आर से रूटीन क्लर्क और टी से हो गया टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क। और प्रोडक्शन इंचार्ज वाले याद रख लो सर जी। कैसे याद रहेंगे, सर जी। एस से हमारा स्पीड बॉस, आई से हमारा इंस्पेक्टर, आर से रिपेयर बॉस और जी से हो गया हमारा गैंग बॉस। नेक्स्ट हमारे पास में आया था standardisation and simplification of work. Standardisation मतलब प्रोडक्ट हमारा स्टैंडर्ड क्वालिटी का होना चाहिए, एकदम आइडेंटिकल सेम टू सेम होना चाहिए। और सिंप्लीफिकेशन का मतलब है अननेसेसरी डाइवर्सिटी, अननेसेसरी शेप्स में बेच रहे हो, साइज में बेच रहे हो, कलर्स में बेच रहे हो, उस अननेसेसरी डाइवर्सिटी को खत्म करना। थर्ड वर्क स्टडी में मेथड स्टडी, देन हमारे पास में मोशन स्टडी कि अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स कम से कम होने चाहिए, टाइम स्टडी मतलब पता लगाना कि किसी भी जॉब को परफॉर्म करने में कितना टाइम लगता है, और फैटीग स्टडी में हम तीन चीज़ें करते हैं कि रेस्ट इंटरवल्स एक दिन में कितने होंगे, हर रेस्ट इंटरवल का ड्यूरेशन कितना होगा और कितनी कितनी देर में बंदे को रेस्ट इंटरवल्स दिए जाने चाहिए। फोर्थ आता है डिफरेंशियल पीस वेज सिस्टम। एकदम आसान सा है, यानी कि वर्कर्स को उन्होंने जितना प्रोडक्शन करा है, जितनी यूनिट्स बनाई हैं, उसके अकॉर्डिंग पे करना। अगर वो ज़्यादा यूनिट्स बना रहा है तो आप उसे पे ज़्यादा करोगे, अगर वो कम यूनिट्स बना रहा है तो आप उसे पे कम करोगे। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, differential piece wage system. For example, आप लोगों ने टारगेट सेट कर दिया कि एक दिन बंदे, एक दिन में बंदे को टेन यूनिट्स प्रोड्यूस करनी है। कितनी यूनिट्स प्रोड्यूस करनी है, दस यूनिट्स प्रोड्यूस करनी है और दस यूनिट्स के लिए उसे पे करा जाएगा सौ रुपये। कितना पे करा जाएगा, सौ रुपये। तो अगर वो दस यूनिट्स प्रोड्यूस करता है तो उसे कितना मिलेगा, टेन इंटू हंड्रेड, कितना मिल जाएगा, वन थाउजेंड रुपीज मिल जाएंगे। समझ में आया? लेकिन मान लो अगर कोई बंदा ज़्यादा प्रोड्यूस कर देता है, वो ट्वेल्व यूनिट्स प्रोड्यूस कर देता है, हम लोगों ने जो टारगेट सेट करा है उससे ज़्यादा प्रोड्यूस कर देता है, तो उसे सौ रुपये पे नहीं करे जाएंगे, उसे पर यूनिट के लिए ज़्यादा पे करा जाएगा। उसे पर यूनिट के लिए मान लो एक सौ दस पे करा जाएगा। कितना पे करा जाएगा, एक सौ दस पे करा जाएगा। तो अगर कोई बंदा दस यूनिट्स बनाता है, हम लोगों ने कितना डिसाइड करा है कि पर यूनिट के लिए उसे सौ रुपये पे करेंगे, कितना पे करा जाएगा, वन थाउजेंड। अगर कोई बंदा ट्वेल्व यूनिट्स बना देता है, ज़्यादा यूनिट्स बना देता है, तो हम पर यूनिट के लिए उसे एक सौ दस पे करेंगे, यानी कि कितना पे करेंगे, वन थ्री टू जीरो। कितना पे करेंगे, वन थ्री टू जीरो। लेकिन अगर कोई बंदा दस से कम यूनिट्स बनाता है, वो आठ यूनिट्स ही बना रहा है, तो हम उसे पर यूनिट के लिए हंड्रेड की बजाय कितना पे करेंगे, एट्टी पे करेंगे। तो ये कितना हो गया, हम उसे सिर्फ सिक्स फोर्टी पे करेंगे। कितना पे करेंगे, सिक्स फोर्टी पे करेंगे।
ये डिफरेंशियल पीस वेज सिस्टम है, यानी कि यहाँ पर आप वो जितनी यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहा है उसके अकॉर्डिंग उसे पे कर रहे हो। जो ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है वो एफिशिएंट वर्कर है, जो कम प्रोड्यूस कर रहा है वो क्या है, इनएफिशिएंट वर्कर है। तो इससे अपने आप बंदा ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट्स प्रोड्यूस करना चाहेगा, बंदे की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, ऑर्गेनाइजेशन के लिए अच्छा है। The scientific technique of differential piece wage system emphasize on paying different wage for efficient and inefficient employees. यहाँ पर हम एफिशिएंट एम्प्लॉय को ज़्यादा पे करते हैं, इनएफिशिएंट एम्प्लॉय को कम पे करते हैं। Paying different rate of wage to efficient and inefficient employees, वही लिखा है। जब हम एफिशिएंट बंदे को एक्स्ट्रा पे करते हैं, उसे जब ज़्यादा पे करा जा रहा है तो वो मोटिवेटेड रहता है, हमेशा एफिशिएंट वर्कर की कैटेगरी में ही रहना पसंद करेगा, प्रोडक्शन ज़्यादा ही करेगा। जब हम एफिशिएंट बंदे को ज़्यादा पे करते हैं तो जो इनएफिशिएंट बंदा है, जो कम बना रहा है, वो भी मोटिवेट होगा, वो अगली बारी से एफिशिएंट बंदे की कैटेगरी में आने की कोशिश करेगा, तो उसका प्रोडक्शन अपने आप इंक्रीज हो जाएगा। जब हम बंदे को यूनिट प्रोड्यूस के अकॉर्डिंग पे करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली प्रोडक्शन ज़्यादा करना चाहता है, उसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, which is good for overall organisation. समझ में आ गया? लास्ट टेक्निक है हमारे पास में मेंटल रिवॉल्यूशन, ये आपने पहले भी पढ़ रखा है। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर दो डिपार्टमेंट्स होते हैं, एक प्ला-, एक हमारा, मैनेजमेंट का डिपार्टमेंट होता है, एक हमारा वर्कर्स का डिपार्टमेंट होता है। अब ये दोनों डिपार्टमेंट्स एक दूसरे को अपना राइवल, अपना दुश्मन समझते हैं। वर्कर्स को लगता है कि यार हमें पे कम करा जाता है, हमसे काम ज़्यादा कराया जाता है, हम ओवरबर्डन्ड हैं लेकिन अंडर पेड हैं। वहीं मैनेजर्स को लगता है these workers are good for nothing, इनसे तो कोई काम ही नहीं होता, ये तो काम ही नहीं करते। तो मेंटल रिवॉल्यूशन की ज़रूरत है कि दोनों जो वर्कर्स हैं, जो मैनेजर्स हैं, दोनों लोग एक दूसरे के टूवर्ड्स अपना एटीट्यूड चेंज करें। मेंटल रिवॉल्यूशन यानी कि उनके एटीट्यूड में चेंज आए दोनों का एक दूसरे के टूवर्ड्स। कंपटीशन की बजाय आपस में कॉपरेशन होना चाहिए। दोनों को पता होना चाहिए कि हमें एक दूसरे की रिक्वायरमेंट है। अगर कंपनी को किसी तरह सरप्लस हो रहा है, प्रॉफिट्स वगैरह हो रहे हैं, तो उसका शेयर वर्कर्स को भी मिले, वर्कर्स को भी बोनस वगैरह मिले, और दूसरी तरफ वर्कर्स भी बेहतर बेहतरीन तरीके से काम करें ताकि हमारी कंपनी के प्रॉफिट्स इंक्रीज हो सकें। अगर कंपनी के प्रॉफिट्स इंक्रीज होंगे, अपने आप वर्कर्स की सैलरी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो दोनों लोग एक दूसरे के टूवर्ड्स अपना एटीट्यूड चेंज करें। This is mental revolution. अगर वर्कर्स खुश रहेंगे तो ओवरऑल हमारे बिजनेस की प्रॉस्पेरिटी इंक्रीज होगी, बिजनेस ग्रो करेगा। वर्कर्स ज़्यादा एफिशिएंसी से काम करेंगे, उनकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, बिजनेस की सेल्स इंक्रीज होंगी, प्रॉफिट्स इंक्रीज होंगे। समझ में आ गया? तो इसी के साथ में ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। एक लास्ट के अंदर हम लोग टेलर और फेयोल, इन दोनों का जो भी कंट्रीब्यूशन था, दोनों के बीच में कंपैरिजन देख लेते हैं और सिमिलैरिटीज देख लेते हैं। सबसे पहले टेलर की बात करते हैं। देखो टेलर के जितने भी प्रिंसिपल्स हम लोगों ने पढ़े थे, 14 प्रिंसिपल्स पढ़े थे, वो सारे के सारे टॉप लेवल मैनेजमेंट के लिए थे, टॉप लेवल मैनेजर्स को नजर में रख के बनाए हुए थे।
लेकिन जो हम लोगों ने टेलर के पढ़े हैं, फेयोल वाले किसको नजर में रखे थे? टॉप लेवल मैनेजमेंट को नजर में रख के बनाए हुए थे। लेकिन टेलर ने जितने भी प्रिंसिपल्स बनाए हैं वो शॉप फ्लोर लेवल यानी कि वर्कर्स, फैक्ट्री में जो लोग काम कर रहे हैं उनकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए बनाए गए हैं। तो ये किसको नजर में रख के बनाए गए हैं? जो बिल्कुल लोअर लेवल मैनेजर्स हैं, जो फैक्ट्री वर्कर्स हैं, उन्हें नजर में रख के बनाए गए हैं। यूनिटी ऑफ कमांड की बात करें तो Henri Fayol unity of command पर फोकस करते हैं कि भाई ऑर्डर्स जो हैं वो एक ही बॉस से मिलने चाहिए, there should be one boss, ठीक है, सारे के सारे ऑर्डर्स एक ही बॉस से मिलने चाहिए। लेकिन अभी टेलर वाले में हम लोगों ने फंक्शनल फोरमैनशिप पढ़ा था, यहाँ पर तो वर्कर्स के ऊपर आठ आठ बॉस हैं, देखा हम लोगों ने, चार प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, चार प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंदर, तो यहाँ पर यूनिटी ऑफ कमांड हमारा फॉलो नहीं हो रहा। हेनरी फेयोल के जो प्रिंसिपल है यूनिवर्सली एप्लीकेबल है, हर जगह पर अप्लाई हो जाएंगे, मैनेजमेंट से रिलेटेड है। लेकिन टेलर वाले प्रिंसिपल सिर्फ स्पेशलाइज सिचुएशंस में ही अप्लाई होते हैं। फेयोल ने जो प्रिंसिपल्स डेवलप करे वो उनके पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पर थे, जब कंपनी में काम करते करते उनके पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पर उन्होंने ये प्रिंसिपल्स डेवलप करे। लेकिन टेलर, यहाँ पर साइंस की बात हो रही है, इन्होंने ऑब्जर्व करे, इन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करके अपने प्रिंसिपल्स डेवलप करे, इसीलिए इनके प्रिंसिपल्स को हम बोलते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ Scientific Management. इनका मकसद है ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी इंप्रूव हो, यानी कि मैनेजमेंट वाला जो पार्ट है वो अच्छा होना चाहिए। इन्होंने फोकस करा प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होनी चाहिए। अभी हम लोगों ने देखा वो सारा का सारा किससे रिलेटेड था, प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड था। ये प्रैक्टिशनर थे, यानी कि खुद करते रहते थे, अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से इन्होंने अपने प्रिंसिपल्स डेवलप करे। ये साइंटिस्ट थे, ये एक्सपेरिमेंट्स करते थे, ये ऑब्जर्व करते थे, तब इन्होंने अपने प्रिंसिपल्स और टेक्निक्स डेवलप करी। इन्हें हम फादर ऑफ जनरल मैनेजमेंट बोलते हैं, जनरल थ्योरी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से ये रिलेटेड हैं। इन्हें हम फादर ऑफ Scientific Management बोलते हैं। इन्होंने हमें Scientific Management के प्रिंसिपल्स और टेक्निक्स दी। समझ में आ गया? सिमिलैरिटीज बहुत ही आसान सी हैं, चाहे टेलर के प्रिंसिपल्स हों चाहे फेयोल के प्रिंसिपल्स हों, दोनों के ही प्रिंसिपल्स किस चीज पर स्ट्रेस देते हैं कि एफिशिएंसी इंक्रीज होनी चाहिए। दोनों ने बोला है कि एम्प्लॉयज के बीच में और एम्प्लॉयर्स के बीच में, मैनेजर्स के बीच में और वर्कर्स के बीच में क्या होना चाहिए, कोऑपरेशन होना चाहिए, कंपटीशन नहीं होना चाहिए। दोनों ने इस चीज पर स्ट्रेस दिया है कि हमें इंडिविजुअल इंटरेस्ट से ज्यादा प्रायोरिटी किसे देनी है, ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट को प्रायोरिटी देनी है। पढ़ा था हम लोगों ने ये। Both suggested division of work, वहां पर भी हम लोगों ने डिवीजन ऑफ वर्क पढ़ा था फेयोल के प्रिंसिपल्स में पहला था। यहाँ पर भी हम लोगों ने डिवीजन ऑफ वर्क पढ़ा है फंक्शनल फोरमैनशिप के अंदर, वो उसी का क्या है, एक्सटेंशन है, एक आगे का नेक्स्ट स्टेप है। The principles of both are used as basis for research in the field of management. दोनों के ही प्रिंसिपल्स को मैनेजमेंट की फील्ड में जितना भी एजुकेशन है, चाहे रिसर्च वर्क है, ट्रेनिंग है, दोनों जगह पर दोनों के ही प्रिंसिपल्स को यूज करा जाता है। और इसी के साथ में हमारा बीएसटी का सबसे बड़ा chapter Principles of Management complete होता है। अब यहाँ तक का आपको अच्छे से पढ़ के रखना है, सारी चीजें याद करके रखनी है, साथ साथ में नोट्स बनाते जाओ। नेक्स्ट क्लास में हम लोग करेंगे हमारा चैप्टर नंबर थ्री बिजनेस एनवायरनमेंट, छोटू सा चैप्टर है, वन शॉट के अंदर कवर करेंगे।
ये लेक्चर कैसा लगा मुझे कमेंट्स के अंदर बताना, और लग रहा है यार मैम अपनी तरफ से एफर्ट डाल रही है तो इन लेक्चर्स को अपने फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करना। I will see you tomorrow, lots of love, bye bye.